देखिए, कराची का बुनियादी मसला जो है वो इसकी गवर्नेंस है। गवर्नेंस जो है कराची का बुनियादी मसला है और गवर्नेंस को ये समझना चाहिए कि I mean Karachi हम सब जानते हैं एक बड़ा शहर है, मगर मुंबई भी बड़ा शहर है। जी देखिए, नहीं, एक बात तो ये समझने की है कि पीटीआई का मसला समझना या संजीदगी ये नहीं है। पीटीआई की का सबसे बड़ा मसला है उसकी समझ का। आ, नारा मारना वो तो अपनी जगह पे है, वसाइल है नहीं। इस मुल्क कौम के पास वसाइल जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो अबतर से अबतर होते जा रहे हैं। हम पर कर्ज़े बढ़ते जा रहे हैं, हमारी जो डिफेंस की ज़रूरियात हैं वो अपनी जगह पे हैं और हमारी जो नौकरशाही है उसका पेट भरने से बाज नहीं आता, चाहे वो सिविल ब्यूरोक्रेसी हो, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट हो। तो पीटीआई का मसला ये है कि केक है नहीं, वो हर एक से जो है कहते हैं मैं तुम्हें केक का इतना बड़ा हिस्सा दूंगा। तो संजीदगी वंजीदगी का मसला नहीं, पीटीआई को का बुनियादी मसला है समझ का। उनके पास कुछ देने को है नहीं, सिर्फ नारे मारते हैं। देखिए, अट्ठारहवीं तरमीम के बाद आ, सिंध के अंदर नज़्म व नस्क, गवर्नेंस, डेवलपमेंट, ये सारी की सारी ज़िम्मेदारी बुनियादी तौर पर सिंध हुकूमत की है। वफाकी हुकूमत की ज़िम्मेदारी तो ये है कि जो नेशनल फाइनेंस कमीशन में सिंध का हिस्सा मिलता है उसे पूरी तरह से ट्रांसफ़र किया जाए और जो एडिशनल पैकेजेस या सपोर्ट जो वो लाहौर को देते हैं, पिंडी इस्लामाबाद को देते हैं, पेशावर को देते हैं, वो कराची को भी दें या सिंध के मुख्तलिफ़ शहरों को दें। तो बुनियादी ज़िम्मेदारी तो सिंध हुकूमत की है। हाँ, पीटीआई और एमक्यूएम कराची की बड़ी पार्टी हैं, बड़ी पार्टियाँ हैं, मगर लोकल गवर्नमेंट तो है ही नहीं। अगर लोकल गवर्नमेंट नहीं है तो पीटीआई या एमक्यूएम का जो है बड़ी पार्टी होना चे माने दारद। सिंध हुकूमत का, का क्लेम यह है कि उन्हें जो नेशनल फाइनेंस कमीशन है उसमें से 200 सवा दो सौ अरब रुपए सालाना जो है कम मिलते हैं और चूँकि वो पैसे कम मिलते हैं तो वो डेवलपमेंट पे या शहरों की जो उसके ऊपर जो है वो ख़र्च नहीं कर पाते। आ, तो जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया, मसला गवर्नेंस का है। गवर्नेंस कराची शहर की तक हो, सिंध के अंदर हो या पाकिस्तान की मुल्की सतह पे हो, कंप्लीट बैंकरप्सी का शिकार है। और चूँकि वो बैंकरप्सी का शिकार है तो कराची कराची में चूँकि मैं और आप रहते हैं तो हमें बदहाली नज़र आती है। हम लड़काना में नहीं रहते, हम सक्खर में नहीं रहते, हैदराबाद में नहीं रहते, हमें वो उस तरह से नज़र नहीं आती। मगर हर जगह का हाल वही है जो आप कराची का देख रहे हैं। देखिए, बल्दियाती कराची का बल्दियाती निज़ाम को समझने के लिए पहले आपको कराची शहर को समझने की ज़रूरत है। कराची शहर ये कराची डिवीज़न को और अब देखें तकरीबन साढ़े तीन हज़ार स्क्वायर किलोमीटर पे है। उसमें से साढ़े सात सौ, पौने आठ सौ स्क्वायर किलोमीटर कराची का अर्बन हिस्सा है, जहाँ पर ये कह लीजिए जहाँ लोग रहते हैं, ठीक। कराची शहर में छः डिस्ट्रिक्ट म्यूनिसिपल, इस वक्त टेक्निकली तो सात शायद डिस्ट्रिक्ट्स हो गई, असूलन सात डी एम सीज भी होने चाहिए डिस्ट्रिक्ट म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, अभी भी मेरे ख्याल में छः ही हैं। छः कंटोनमेंट बोर्ड्स हैं। कराची का जो अर्बन एरिया है उसका तकरीबन पैंतीस फ़ीसद जो है वो कंटोनमेंट बोर्ड्स के मातहत आता है। तो कराची की लोकल गवर्नमेंट जो है वो तो वैसे ही आउट हो गई उस पैंतीस फ़ीसद हिस्से से। आ, अगर आप छः district council district municipal corporations और छः कैंटोनमेंट बोर्ड्स को मिलाएं तो दो सौ सैंतालीस यूनियन काउंसिल्स हैं इस वक्त कराची में, और छः डी एम सीज़ और छः कंटोनमेंट बोर्ड्स के, के दरमियान मिलाकर एक हज़ार वार्ड्स बनते हैं। अब ये जो एक हज़ार वार्ड्स हैं, बुनियादी तौर पे किसी भी अच्छे शरीफ ज़ी शऊर शहर के लिए आपको गवर्नेंस और इक़्तिदार जो है इस लेवल पे मुंतकिल करना होगा। माजी में कई लोकल गवर्नमेंट सिस्टम्स बने, आज भी एक लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है, ऑर्डिनेंस मौजूद है, मगर मसला ये है कि ये जो लोकल गवर्नमेंट है वो लोकल गवर्नेंस के लिए होनी चाहिए। माजी में जिसको आप आम के एम क्यू एम कहते हैं, और मुझे कहने में कोई शुबा नहीं है, एम क्यू एम ने एक माफिया की शक्ल इख्तियार कर ली थी, मगर जब भी वो इक़्तिदार में हुए उसका इक़्तिदार, एम क्यू एम के इक़्तिदार का ताल्लुक़ अवामुन्नास की ज़रूरत से नहीं रहा। यहाँ पर जो काम किए गए, आप एम क्यू एम का बड़े से बड़ा वो ले लें, यानी कि ग्यारह साल गवर्नर रहा, सीनियर मिनिस्टर रहे, सब कुछ रहे, लोग कहते हैं ढाई लाख रुपए की ये लोग रिश्वत नहीं छोड़ते थे। ये कराची शहर के बेटे थे जिन्होंने हर तरह की नाराबाजी की, आज भी नाराबाजी करते हैं, मगर इन्होंने कराची शहर को उल्टी छुरी से काटा। आज भी अगर आप कराची शहर में कोई भी, अब अब एम क्यू एम चली गई, पीपल्स पार्टी है, पीपल्स पार्टी का अलमिया यह है कि ज़्यादातर मिनिस्टर्स जो हैं वो इंटीरियर सिंध से आते हैं। कोई कोई शख्स गाड़ी खाता हैदराबाद में पैदा हुआ, टंडो आदम चला गया, और टंडो आदम से आके वो एक रियल एस्टेट एजेंसी पे बैठ गया, उसके बाद वो कराची सिंध का मिनिस्टर फॉर लोकल गवर्नमेंट बन गया।
मतलब मैं आपको मिसालें दे सकता हूँ, वो लोग जिनका कभी भी कराची शहर में स्टेक नहीं रहा, वो लोग जो हैं इस वक्त कम से कम पिछले दस साल से मैं देखता हूँ कि वो लोग कराची शहर की शहरग पे बैठे हुए हैं। ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटर्स हों, चाहे वो डीसी हों, वो चाहे निचली सतह पे बिल्डिंग कंट्रोल हो, केडीए हो, उन लोगों को लगाया जाता है जो लोग बोरी में भर के पैसा देते थे। तो एक तरफ बोरी में लाशें, दूसरी तरफ पे बोरी में पैसा। कराची शहर जो है इस वजह से जब तक कराची में जेन्युइन पॉलिटिकल लीडरशिप नहीं जन, जनरेट होगी, नहीं पैदा होगी, जो आप हम ये कहिए कि वार्ड और यूनियन काउंसिल की सतह से निकल कर आए, जिनका मकसद जेन्युइनली कराची के या चलिए कराची को छोड़िए, अपने इलाके की बेहतरी हो, जब तक वो लोग बैठ के Karachi water and sewerage board में, वो बैठ के सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड में, वो लोग बैठ के बिल्डिंग कंट्रोल में और मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन में और डीएमसीज में बैठ के फैसला नहीं करेंगे, उस वक्त तक कराची का हाल बेहतर नहीं हो सकता। कराची का मसला वसाइल की कमी नहीं है, कराची का मसला वसाइल वसाइल कराची अपने आप जनरेट कर सकता है अगर आप कराची शहर को एम्पावर करें, अगर आप कराची शहर को यूनियन काउंसिल और डिस्ट्रिक्ट म्यूनसिपल कॉरपोरेशन और केएमसी और उस सतह पे एम्पावर करें तो आपको पता लगेगा कि कराची शहर में वसाइल की कमी नहीं। अभी पिछले साल बारिशें हुई क्लिफ्टन कैंटोनमेंट बोर्ड के अंदर, यानी आपने डीएचए में हर जगह पर, मैंने जो क्लिफ्टन एग्जीक्यूटिव ऑफिसर था और उन, उन सबसे बात की, उनका कहना है कि जी हमारे सिर्फ और सिर्फ अरब सवा अरब रुपए की हमारे मेंटेनेंस का खर्चा है, इतने पैसे हमारे पास आते नहीं। तो भाई क्यों नहीं आते? तुम हर शख्स से कराची शहर में मतलब कैंटोनमेंट बोर्ड्स में आप लोगों से टैक्स लेते हो और आप टैक्स के बगैर किसी को माफ़ नहीं करते, तो फिर आखिर क्या वजह है? मसला यह है कि जब तक सरकारी मुलाजमीन या वो लोग जो किसी माफिया से नथी रहेंगे, वो लोग इस शहर का नज़्म नस्क चलाने की कोशिश करेंगे, या वो लोग जिनका कोई शहर से, शहर की, शहर के लोगों से कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं है, जब तक वो इसका रहेंगे या बहन भाई कराची शहर को लूटेंगे, ठीक है ना, तो उसके नतीजे में कराची का वही हाल होगा जो आज है। जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया था, कराची का मसला गवर्नेंस है। उस गवर्नेंस का मतलब ये नहीं है कि आप अच्छा कमिश्नर लगा दो, इसका मसला ये नहीं है कि आप अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर लगा दो। जब तक अवाम उन्नास को आप इख्तदार कराची शहर की, देखिए इख्तदार सिर्फ इख्तदार नहीं होता, जिम्मेदारी भी होती है। जब तक आप अवाम उन्नास को मुंतकिल नहीं करोगे तो आप किसी जर्नल को बिठा दो, किसी कमिश्नर को बिठा दो, किसी को बिठा दो, फ़हीम ज़मान को बिठा दो, आप यहाँ पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने का है।
देखिए, कोर्ट चाहे वो लोअर कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट, वो उसके सामने कोई मसला पेश किया जाता है, वो उसके ऊपर फैसला देती है। सुप्रीम कोर्ट एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी नहीं रखती, वो तो एग्जीक्यूटिव को अपना फैसला सुनाती है। अगर एग्जीक्यूटिव, ये चाहे हुकूमत हो चाहे नौकरशाही हो, अगर उस फैसले को इम्प्लीमेंट नहीं करती तो फिर माशरा, मुल्क जो है लाकानूनियत की तरफ जाता है। हमारा हमारे मुल्क से ज़्यादा लाकानूनियत आज किस मुल्क में है? आज हमारा जो पाकिस्तान का जो कंपैरिजन है या जो वो किया जाता है वो अफ़गानिस्तान और सोमालिया से किया जाता है। अब तो बांग्लादेश हमसे सौ मील आगे है। तो उसकी वजह ये ये जो आप बात कर रहे हैं कि सिंध हुकूमत, मसला सिंध हुकूमत का नहीं है। सिंध हुकूमत में जो वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, जो वेस्टेड ग्रुप्स हैं, जो लोग जो सिंध हुकूमत पर काबिज़ हैं, मैं चीफ मिनिस्टर की बात नहीं कर रहा, मैं चीफ सेक्रेटरी की बात नहीं कर रहा, अगर ज़रूरत होती मैं उनका नाम भी ले देता, मगर वो तमाम वेस्टेड इंटरेस्ट जो चाहे इस्लामाबाद से ओरिजिनेट करते हैं, चाहे वो सिंध के किसी इलाके से ओरिजिनेट कर रहे हैं, पिंडी से कर रहे हैं, कहीं पेशावर से कर रहे हैं, वो वेस्टेड इंटरेस्ट इस, इस लाकानून लाकानूनियत को जिसकी तरफ आप तवज्जो दे रहे हो, अब दिला रहे हो, वो उसको प्रमोट करते हैं। अब chief justice of Pakistan baseball का डंडा लेके तो बाहर नहीं निकल सकते, तो बुनियादी तौर पे उन्होंने फैसला दिया। अब अगर आप उसको नहीं करते, अगली बार आएगा वो उसका कंटेम्प्ट का कर देंगे। अगर किसी के ऊपर कंटेम्प्ट होगा, उसको जेल जाना होगा, उसको भी तो एग्जीक्यूटिव ही ने जेल डालना है ना। तो सुप्रीम कोर्ट की अपनी भी लिमिटेशंस हैं। देखिए, आप अगर कराची के मस, मसले की तशख़ीस चाहते हैं तो आप एक ट्रांसपोर्ट को उठा लीजिए। देखिए, उन्नीस सौ अट्ठानवे में कराची की आबादी सेंसस के मुताबिक जो एक करोड़ के करीब थी। उन्नीस सौ अट्ठानवे का सेंसस जो था जनरली एक अच्छा सेंसस समझा जाता है। खैर, उस वक्त कराची शहर में तीन लाख रजिस्टर्ड कारें थी, साढ़े तीन लाख रजिस्टर्ड मोटरसाइकिलें थी और तकरीबन बाईस हज़ार रजिस्टर्ड बसें थीं। उन्नीस सौ अट्ठानवे से दो हज़ार अट्ठारह आ गया, दो हज़ार अट्ठारह, दो हज़ार सत्रह अठारह के जो सेंसस हुआ, आज हम सेंसस को छोड़ दीजिए, हम सब तसव्वुर करते हैं कि कोई ढाई करोड़ की आबादी है कराची की। तीन लाख रजिस्टर्ड कारें आज बढ़ के सोलह लाख को क्रॉस कर गई हैं। साढ़े तीन लाख मोटरसाइकिलें इकतालीस लाख रजिस्टर्ड मोटरसाइकिलों क्रॉस कर गई हैं। और बदनसीबी देखिए, वो जो बाईस हज़ार बसें थीं वो आज तकरीबन छः हज़ार रह गई हैं। इन छः हज़ार बसों में से भी वो बसें शामिल हैं जो कॉरपोरेशंस, फैक्ट्रीज अपने रूट पे, अप, बजाय रूट के अपने पिकअप और वर्कर्स के ड्रॉप के लिए इस्तेमाल करती हैं।
तो ये ये सूरत हाल है। कराची बहुत सारी स्कीम्स बढ़ी, कराची फैलना शुरू हुआ, स्कीम तैंतीस वगैरह वगैरह। लोग पहले गए, मगर जैसे पब्लिक ट्रांसपोर्ट ख़त्म हुई तो कराची के जो बीचों बीच कच्ची आबादी है, क़य्यूमाबाद हो गया या जहाँ पर भी, वो एक एक मंजिल दो दो मंजिल की होती थी, लियारी देख लीजिए, वो सब आठ आठ दस दस मंजिल की वहाँ बिल्डिंगें बन गई। छः से आठ मंजिल की तो औसतन बिल्डिंग बनी गई। अब उसका उसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि लोग सुरजानी टाउन में, लोग तैसर टाउन में और दूर परे रह के शहर में आके काम नहीं कर सकते, और चूँकि वो आके काम नहीं कर सकते तो वो यहीं पर कैंप करते हैं। अब वो यहीं पर कैंप करते हैं तो क्या वो जो 120 गज़ का और 80 गज़ का प्लॉट था, पहले एक मंजिल दो मंजिल थी, वो उसकी वजह से पानी की लाइनों पे प्रेशर आया। पानी की इस वक्त के डब्ल्यू एस बी का जो एस्टिमेट है वो 35 से सैंतीस फीसद पानी का जो है सिस्टम लॉसेस हैं, यानी कि पाइपलाइनों से लीकेजेस में ज़ाया हो गया या चोरी हो गया। और उसकी वजह क्या है? उसकी अगेन वजह यही है कि डेंसिटी बढ़ गई। जब डेंसिटी बढ़ती है, लोग सक्शन पंप्स लगाते हैं, वो जो लीकेजेस हैं, वो आपके जो पाइपलाइंस का जो सिस्टम है वो मज़ीद तबाह होता है। जहाँ पाइपलाइन ब्रेक करती है, छोटा सा पीस आप तब्दील कर देते हो, बाकी लाइनें जो हैं वही पच्चीस साल की हैं, तो वो आहिस्ता आहिस्ता सरसती रहती हैं। तो कोई भी कराची का मसला जो है वो एक दूसरे से, हर मतलब हर मसला एक दूसरे से नथी है। और अगर यही समझ जाएं तो जिन लोगों की जिम्मेदारी गवर्नेंस है वो शायद कोई समझदारी के फैसले कर सकें। देखिए, जो 20, 25, 30 साल पुरानी लाइनें हैं, सुवेज की लाइनें, उनमें तो असूलन बारिश का पानी जाना नहीं चाहिए। वो सिर्फ और सिर्फ सुवेज को कैरी करने के लिए होती हैं। कराची का कराची एक ख़ासा फ्लैट शहर है। आ, एक तरफ मैंने आपके पूरे मगरिब और साउथ में जो है समंदर है, और अगर आप कराची एयरपोर्ट को देखें तो वो इक्यासी बयासी फीट सतह समंदर से बुलंद है। आप अगर सोहराब गोठ चले जाएं वो तकरीबन 114 फीट है। तो 16 किलोमीटर के अंदर बीस मीटर या तीस मीटर की या चालीस मीटर की जो ग्रेडियंट है वो मतलब बहुत नहीं है, लाहौर की तरह नहीं है, पिंडी की तरह नहीं है, ठीक। इसके लिए कराची में नदी नाले थे जो तारीख़ी तौर पे थे, वो अड़तीस, चालीस, बयालीस नदी नाले थे।
उनमें से ज़्यादातर को कराची के अवामुन्नास की मजबूरी और कराची के ऊपर कायम जो हुक्मरान रहे उन हुक्मरानों की जो ग्रीड या हिर्स है वो खा गई। अब जब बारिश होती है, जब बारिश होती है, जैसे वो एक महा मकूला है कि जब बारिश ज़्यादा होती है तो ज़्यादा पानी खड़ा होता है। कराची का नेचुरल ड्रेनेज सिस्टम इस काबिल था कि वो उस पानी को निकाल सके और वो निकल जाया करता था। हमेशा हमने बचपन से देखा है बारिशें बहुत बहुत बारिश होती थी, बारिश निकल, पानी निकल जाता था। अब नहीं निकलता। उसकी वजह यह है कि आपने नदी नाले जो हैं उनको आपने कमर्शलाइज कर दिया, उनको आपने जो है अब कच्ची आबादियाँ बन गई, चौड़े चौड़े नाले जो थे। आ, अब अगर आप उन गरीबों को हटाते हो तो रियासत की ज़िम्मेदारी है रोटी कपड़ा मकान। आप उन वो उन आप अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं करते। अगर वो कोई जगह छोटा सा कोली या कोठरी बना के बैठते हैं या झोपड़ डाल के बैठते हैं, आप उसको तोड़ देते हो, ठीक है ना। तो ये अगेन जैसे मैंने शुरू में अर्ज़ किया था, ये सारी की सारी चीज़ें देखिए, कराची एक इंतहाई अमीर शहर है। अमीर शहर इस लिहाज से है कि ये रेवेन्यू जनरेट करता है, इस मुल्क का सत्तर फ़ीसद, सूबे का नब्बे फ़ीसद रेवेन्यू जनरेट करता है। इसका हक बनता है, कुछ वसाइल इसके ऊपर ख़र्च होने चाहिए। आपके मोहल्ले में मुंबई शहर है, मुंबई शहर की औसत साल का जो बजट है वो ये मैं बात कर रहा हूँ मेंटेनेंस और डेवलपमेंट और मुंबई पैकेजेस की बात नहीं कर रहा हूँ, तकरीबन कोई 900 अरब रुपए है। अगर आप इस्तांबुल डेढ़ करोड़ का शहर है, आजकल पाकिस्तानी तुर्कियों के इश्क में बहुत शिद्दत से मुब्तला हैं, डेढ़ करोड़ का इस्तांबुल शहर जो है उसका तकरीबन 900 से 1200 पाकिस्तानी अरब रुपए साल का बजट है। आप गूगल कर लीजिए, उनके बजट्स देख लीजिए। कराची शहर को क्या मिलता है, के एम सीज़, डी एम सीज़ वगैरह को मिला के तमाम चीज़ों को मिला पचास सौ अरब रुपए भीख में दिए जाते हैं, जो इस शहर का हक है। मतलब मुंबई हिंदुस्तान का सत्तर फीसद रेवेन्यू जनरेट, टैक्स नहीं जनरेट करता, मगर कराची करता है। इस्तांबुल सत्तर फीसद नहीं करता, कराची करता है। तो जो कराची शहर का हक है, ना आप सीवेज लाइंस चेंज करते हो, ना आप कोई रिपेयर्स करते हो, ना आप कोई मेंटेन मेंटेनेंस करते हो। फिर जब आप बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स वो करते हो, बड़े बड़े पैसे खर्च करते हो, उसके अंदर मैसिव करप्शन होती है। आप जो सबमरीन चौक के ऊपर जो अंडरपास बना, उस अंडरपास का जाके हाल देखो। आपने, आप देखो किस तरह से पानी की लाइन अंडरपास की छत के ऊपर से जा रही थी। नतीजतन वो वो गलते गलते फाइनली कोलैप्स कर गई। आप जो मुनव्वर सोहरवर्दी अंडरपास कहलाता है कराची एयरपोर्ट के नज़दीक, उसमें देखिए किस कि, कितनी ख़राब उसकी कंस्ट्रक्शन है। कहीं चले जाइए, कोई काम देख लीजिए, कोई पुल देख लीजिए, आप देखिए तो क्या होता है, बड़े प्रोजेक्ट्स के अंदर ठेका दिया जाता है, वो जब बड़े प्रोजेक्ट्स में ठेका दिया जाता है उसमें बड़े पैसे बनते। अभी मलीर एक्सप्रेसवे अनाउंस की गई सत्ताईस अरब रुपए से। आप सत्ताईस अरब रुपए कराची के सड़कों के ऊपर खर्च कर दो, कराची की काई पलट जाएगी। मगर उसमें तो फिर छोटे छोटे ठेकेदारों को पैसे देना पड़ेगा। इसमें आप एफ डब्ल्यू ओ को दे दो या किसी और ठेकेदार को दे दो, पैसे बना लो। तो ये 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 एक तो गवर्नेंस की समझ नहीं, दूसरी ग्रीड। सिर्फ ये कहना कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट के अंदर ग्रीड और करप्शन है, ये सही बात नहीं है। हर लेवल पे करप्शन है और वो करप्शन है और उसका वजह जो है, चाहे वो एम क्यू एम हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो या इस मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट है, उसका डिस्कनेक्ट है अवाम उन्नास से। आप कहते तो हो कि ताकत का सरचश्मा अवाम है, मगर आप अवाम में यकीन नहीं रखते, ना आप अवाम से कोई हमदर्दी रखते हो। पाकिस्तान इस वक्त दुनिया का शायद पहला मुल्क है जहां पर वैक्सीन कमर्शियल, कोरोना की वैक्सीन कमर्शियली लग रही है। और अगर आप जाके किसी अस्पताल किसी जगह पे पूछो कि वो स्पुतनिक मिल रही थी, वो कहेंगे कॉरपोरेट सेक्टर ने सारी की सारी ख़रीद ली। तो जिसके पास पैसा है, अगर मैं और आप कहीं से भीख मांग के बारह हज़ार रुपए की वैक्सीनेशन कराने जाए, हम नहीं करवा सकते, क्योंकि जहां भी बड़ा पैसा है वो चीज़ों को साइफन ऑफ कर जाता है। और ये जो हिर्स है और ग्रीड है वो इस शहर में, इस मुल्क में ख़त्म होके नहीं देती। उसी की वजह से हम इस हाल पे हैं।